दोस्तों बॉलिवूड आक्टर रितिक रोशन काफी टाइम से फिल्म इंडस्टी से दूर है और जल्द ही बड़ी फिल्म के साथ ऑन स्क्रीन पर धमागा मचाने वाले हैं इस बीच वो सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहते हैं और अपने फान्स के साथ बहुत इंट्र स्टिंग कॉनपोजेशन भी करते हैं हाल ही में रितिक रोशन ने अपनी मा के साथ एक मिरर सेल्फी को शेर किया है जिसमें एक फान ने आक्टर के घर की सीलिन को नोटस कर लिया इस पर आक्टर ने भी जवाब दिया आई आपको बताते हैं कि क्या है पूरा मामला और अच इस फोटो को शेर करते हुए रितिक रोशन ने एक आप्शन में लिखा मेरी मा के साथ एक आलसी ब्रेकफास्ट डेट ये एक बहुत अच्छी सुबा है बुदवार को रविवार जैसा महसूस होना सबसे ज़ादा अच्छा है अब जाए अपनी मा को एक हग कीजिए जिया इस फान ने उनके घर की दिवार में सीलन यानि की दिवार पर नमी को नोटिस कर लिया फैन ने कमेंट में लिखा कि गौर से देखिए रितिक रोशन के घर में सीलन इस कमेंट पर जवाब देते हुए अक्टर खुद को रोग नहीं पाए और उन्होंने जवाब में लिखा फिलाल घर भी रेंट पर है अपना घर ले रहा हूँ बहुत जल्द रितिक रोशन और फान के बीच की ये इंट्रस्टिंग कॉन्वसेशन सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हूँ किस तरीके से रितिक रोशन ने एपिक रिपलाई दिया है अपने फान को जिनों ने कहा था कि ज़र रितिक रोशन के घर में देखी आपको सीले नजर आ रही है वैसे आपको बता दे कि रितिक रोशन ने अपने फ्रांस को खुशकबरी भी दे दी है कि बहुत जल्द वो अपना नया घर भी लेने वाले हैं रितिक रोशन जो घर लेने वाले हैं उसकी कीमस 100 करोड रुपे बताई जा रही है रितिक रोशन का घर भी तयार हो रहा है इसलिए जून 2020 में जूहू में एक अपार्टमेंट रितिक रोशन ने किराय पर ले लिया था कहा जाता है कि वो किराय के लिए हर महीने 8 लाक रुपे दे रहे हैं